किंग इज बैक. जी हाँ, पिक्सल एक्सपीरियंस का एक प्लस एडिशन का लेटेस्ट अपडेट आ चुका है और इस बार ऐसे ऐसे फीचर्स यहाँ पे ऐड कर दिए गए हैं ना, जो कि हमने कभी सपने में नहीं सोचा था कि हमें पिक्सल के रोम पे ये फीचर्स देखने को मिलेगा, जो कि आज पॉसिबल हो गया है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इस रिलेटेड पूरी जानकारी देने वाला हूँ कि इस पिक्सल के प्लस एडिशन में क्या कुछ देखने को मिलता है, बैटरी बैकअप कैसा है, परफॉर्मेंस कैसा है, इसे यूज़ करना चाहिए या फिर नहीं, क्योंकि ये पावरफुल अपडेट निकल के आया है फीचर्स के मामले में, लेकिन परफॉर्मेंस के मामले में कैसा रहता है आपको वीडियो को लास्ट तक वॉच करने के बाद पता चल जाएगा और आप ये डिसाइड कर पाओगे कि इसे इंस्टॉल करना है या फिर नहीं। और अगर आप ऑलरेडी इसे यूज कर रहे हो तो आप कमेंट करके बताना अपना ओपिनियन कि आपको यूज करने के बाद कैसा लगा। और अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ही ना भूलें। अगर ये वॉलपेपर आपको चाहिए तो लिंक है जो telegram पे आपको मिल जाएगा, जहां से आप इसे डाउनलोड करके यूज कर सकते हो अपने फ़ोन के अंदर। और यहाँ पे आपको पिक्सल का एंड्रॉयड 11 देखने को मिलता है, जिसमें 5 जून का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच दिया गया है। जेट लॉस का कर्नल है तो वीडियो कॉल आप कर पाओगे। और Pixel Experience Plus एडिशन का ये जो अपडेट है ये आपको 18 जून का देखने को मिलता है। जी हाँ, पब्लिश तो ये 21 को किया गया है, लेकिन 18 जून नंबर आपको देखने को मिलेगा, तो कन्फ्यूज मत होना कि थोड़ा ज़्यादा पुराना है। तो यहाँ पे पब्लिश लेट हुआ है, लेकिन जो बिल नंबर है वो थोड़ा आपको ओल्ड देखने को मिलता है। और ये एक ऑफिशियल अपडेट है। इसके बाद अगर हम आते हैं सिस्टम के अंदर तो आपको भाई सिस्टम में तो हर बार वही रहता है, लेकिन नहीं, इस बार आपको नया ऑप्शन देखने को मिलता है। अगर आप बटन के ऊपर आते हो तो यहाँ पे BackLight, BackLight का ऑप्शन पहले नहीं था, तो ये अब ऐड कर दिया गया है, जहाँ से आप BackLight को कंट्रोल वगैरह कर सकते हो, कितने देर का टाइम आउट यहाँ पे होना चाहिए। तो एक काफ़ी अच्छा फीचर्स यहाँ पे अब ऐड हो चुका है। अगर आप कस्टमाइज करना पसंद करते हो, बाकी अदर रूम में करते थे, तो अब प्लस एडिशन के अंदर भी ये आप कर पाओगे, जो कि काफ़ी ज़्यादा सही लगा है। बाकी वही सारे आपको कॉमन ऑप्शन मिल जाते हैं जो कि हमेशा हमें पिक्सल में देखने को मिलता है, तो यहाँ पे कोई चेंज आपको दिखाई नहीं देता। नेक्स्ट बिग चेंज आपको देखने को मिलता है फेस अनलॉक के अलावा Apps lock. जी हाँ, हम सब काफ़ी टाइम से वेट कर रहे थे और सोचते भी नहीं थे कि हमें पिक्सल में कभी Apps lock देखने को मिलेगा। क्या आपने सोचा था? आप कमेंट करना, क्योंकि यहाँ पे अब Apps lock आ चुका है, जिससे आप उसके नोटिफिकेशंस को और बाकी अदर चीज़ों को लॉक कर पाओगे। और यहाँ पे मैंने अनटू को लॉक कर रखा है, जहाँ पे आप देख पाओगे यूज पिन, फेस और फिंगरप्रिंट तीनों ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है। तो किसी भी एक के हेल्प से आप अपने जो एप्लीकेशन को जो कि आपने लॉक कर रखा है उसे आप अनलॉक कर पाओगे। अभी मैंने डिवाइस को रीस्टार्ट किया था, इसलिए फिंगरप्रिंट यहाँ पे सपोर्ट नहीं ले रहा है, क्योंकि वन टाइम तो आपको डिस्प्ले पासवर्ड इन करना ही पड़ता है, तब जाकर फिंगरप्रिंट और फेस अनलॉक काम करता है। और ये है इसका अनटू का स्कोर, जो कि मैंने 8.1.8 यूज किया है, जिसके हिसाब से एक नॉर्मल सा परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलेगा इस पिक्सल के तरफ से। उतना ज़्यादा अनटू के कंपेरिजन में अगर बात करें तो देखने को नहीं मिलता। हमारा जो डिवाइस है ये प्ले स्टोर सर्टिफाइड रहता है और सेफ्टी नेट पास रहता है, तो आपको यहाँ पे रूट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सेफ्टी नेट को पास करने के लिए आप डायरेक्ट बैंकिंग ऐप यूज कर पाओगे और आप एक नॉन रूट यूजर्स हो तो भी आप बेनिफिट ले पाओगे।
यहाँ पे जो डिफ़ॉल्ट कैमरा है ये सिंपल सा ही कैमरा मिलता है, बट आप जीकेम यहाँ पे यूज कर सकते हो क्योंकि मैंने बेस्ट जीकेम का वीडियो दे रखा है, तो आप उसकी हेल्प से अच्छा खासा फोटोज यहाँ पे क्लिक कर पाओगे। तो वो वीडियो आपने चेक नहीं किया है तो एक बार चेक जरूर कर लेना। अब तक तो Sound Assistant सिर्फ और सिर्फ हम Miui वाले रोम पे ही यूज करते थे, वो भी एंड्रॉइड इलेवन वाले यूजर्स के लिए। अब Sound Assistant का नया फीचर्स प्रोवाइड कर दिया गया है कस्टम रोम के ऊपर, जो कि पिक्सल प्लस के ऊपर है, जहाँ पे आप देखोगे कि साउंड को आप ओनली ऑन यूट्यूब एप्लीकेशन को कंट्रोल कर पाओगे और अगर आप ब्लूटूथ कनेक्ट करते हो तो उसको भी है जो कंट्रोल कर पाओगे। तो यहाँ पे Sound Assistant का नया फीचर्स पिक्सल प्लस की ओर से ऐड कर दिया गया है, जो कि मुझे यहाँ पर रियली में काफ़ी ज़्यादा सही लगा, जो कि आपके काफ़ी काम आने वाला है। और यहाँ पे आप देख सकते हो ये अच्छे से काम भी करता है। तो सिंगल सिंगल एप्लीकेशन के ऊपर है जो आप कंट्रोल कर सकते हो साउंड्स वगैरह को, जैसा कि हमें Miui पे देखने को मिलता था। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी ज़्यादा पावरफुल लगा है, जो कि पिक्सल के अंदर ऐड कर दिया गया है। बाकी सेटिंग के अंदर आते हैं तो आपको स्टोरेज साउंड प्रोफाइल में वही चीज़ आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पे साउंड के अंदर आपको ऑडियो एम्पलीफाई का भी ऑप्शन देखने को मिलता है, जो कि आप अपने मर्जी के अनुसार यहाँ पे थोड़ा बहुत कस्टमाइज या चेंज वगैरह है जो कर सकते हो। यहाँ पे लाइव डिस्प्ले के अंदर आपको प्रीव्यू वगैरह देखने को मिलता है, डिस्प्ले कलर वगैरह सब कुछ आपको वर्किंग देखने को मिलेगा और यहाँ पे वही सारे कॉमन ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। वाईफाई, हॉटस्पॉट, ब्लूटूथ, वीडियो कॉल, ये सारी चीज़ें आपको काम करता हुआ नजर आता है, इससे रिलेटेड कोई इशू नहीं है। और इसे मैंने जितना भी यूज किया है आप देख सकते हो थ्री आवर्स फिफ्टी नाइन यानी फोर आवर्स कंप्लीट होने वाला है और सिक्सटीन आवर्स पहले इसे फ्लैश किया गया था यानी डाला गया था। तो बैकअप मैं कहूँगा ओवरऑल अच्छा है, उतना ज़्यादा लॉन्गर नहीं है, लेकिन हाँ अच्छा सा आपको देखने को मिल जाता है। और जब भी आप यहाँ पे सी पी यू थ्रोटल या अन टू टू रन करोगे तो आपको बैटरी ड्रेन काफ़ी अच्छा खासा देखने को मिल जाएगा, स्पेशली सी पी यू थ्रोटल के ऊपर। और ये रहा मेरा फर्स्ट टाइम का सी पी यू थ्रोटल, जिसमें जो बैटरी काफ़ी ज़्यादा डाउन आ गया था थर्टी नाइन के ऊपर और जो रिजल्ट आया है वो सेवेंटी टू परसेंट है, जो कि बिल्कुल ही बेकार आप समझ सकते हो कि है। लेकिन जब मैंने इसे चार्जिंग पे दोबारा इन किया, पहले चार्जिंग पे नहीं था तो आप देख सकते हो यहाँ पे किस तरीके से थ्रोटल हुआ। चार्जिंग पे इन किया, इसे पावर मिली, उसके बाद इसका जो रिजल्ट आ चुका है वो 86% है, यानी बैटरी काफ़ी ज़्यादा ड्रॉन ड्रेन होता है सीपीयू के रनिंग के टाइम पे, जिसकी वजह से यहाँ पे जो परफॉर्मेंस बिगड़ जाता है। लेकिन जैसे मैंने इसे चार्जिंग पे इन करके चेक किया तो आप देखोगे कि यहाँ पे काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है और आप देख सकते हो यहाँ पे चार्जिंग पे कनेक्टेड है। तो अगर आप गेमिंग वगैरह करना चाहते हो ना, तो उस समय अगर आप अपने फ़ोन को चार्जिंग पे लगा के गेमिंग करोगे तो आपको अच्छा सा आउटपुट देखने को मिलेगा, अदरवाइज आपको उतना अच्छा एक्सपीरियंस देखने को नहीं मिलेगा। क्योंकि मैंने यहाँ पे गेमिंग किया है, कॉल ऑफ ड्यूटी प्ले किया है, क्योंकि पबजी बीजीएमआई वगैरह मुझे अभी सीखना है अच्छे तरीके से, तभी मैं आपको दिखा पाऊंगा उसका प्रीव्यू। बट गेमिंग किया तो मुझे अच्छा खासा ओके ओके एक्सपीरियंस देखने को मिला, इतना ज़्यादा सुपर डुपर गेमिंग का रिजल्ट देखने को नहीं मिला है। तो आप नॉर्मली गेम प्ले कर सकते हो, लेकिन थोड़ा सा और इम्प्रूव हो जाता तो ज़्यादा बेटर होता। और उम्मीद करते हैं कि जो नेक्स्ट अपडेट आएगा पिक्सल का, उसमें गेमिंग के और परफॉर्मेंस के ऊपर ध्यान दिया जाएगा, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा मुझे कमी सा फील हुआ है। अगर स्टैंड बाय बैटरी वगैरह की बात करें क्या हमें देखने को मिल जाता है, तो मैं आपको स्टार्टअप से स्टार्ट करके दिखाता हूँ। तो ये रहा हमारा डिवाइस सर्टिफाइड, जो कि मैंने आपको शो कर दिया है, और इतने ही एप्लीकेशन बाय डिफॉल्ट देखने को मिल जाते हैं। और ये है फिफ्टी एट परसेंट पे मैंने लेफ्ट किया था, जिसमें थ्री आवर्स लास्ट चार्जिंग है और टू आवर्स सिक्स मिनट का स्क्रीन ऑन टाइमिंग। और जब मैं मॉर्निंग पे चेक करता हूँ तो आप देख सकते हो टेन आवर्स यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है और two seven same to same screen on timing है।
और बैटरी परसेंटेज 58 का 58 है, जो कि मैं कहूँगा काफ़ी अच्छा है। बट यहाँ पे मैंने इंटरनेट कनेक्शन नहीं डाल रखा था, ना ही सिम सपोर्ट, तो विदाउट सिम के ये टेस्ट किया हुआ है तो काफ़ी अच्छा खासा है। तो मे बी अगर आप सिम कार्ड डालोगे तो 1 से 2% का आपको ड्रेन देखने को मिलेगा। तो ईडीएल जो ड्रेनिंग है आईडीएल, वो उसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलता है स्टैंड बाई में, तो ये आपको सही देखने को मिलता है। ये वॉलपेपर मैं आपको दे दूंगा तो आप वहाँ से यूज कर पाओगे। ब्लूटूथ वगैरह जैसा कि मैंने आपको बताया वो आपको वर्किंग देखने को मिल जाएगा, इससे रिलेटेड कोई इशू नहीं होगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने अनटू चेक किया था, उस समय भी मैंने साउंड को चेक किया तो यहाँ पे भी साउंड कंट्रोल का ऑप्शन आ गया है जो कि Sound Assistant है और ये अच्छे तरीके से काम कर रहा था। तो मुझे ये रियली में काफ़ी ज़्यादा सही लगा है, जो कि हर जगह आपको कंट्रोल करने का ऑप्शन देखने को मिलता है। रही बात कि ऑफिशियल आखिर क्या चेंज लॉग दिया गया है इस अपडेट के साथ, तो आप यहाँ पर देख सकते हो इसके साइट पे मेंशन किया हुआ है, जिसमें जून का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच अपडेट कर दिया गया है, ट्रांसलेशन को अपडेट कर दिया गया है, इसके जो गूगल का एप्लीकेशन है डिफॉल्ट उसे इंप्रूव किया गया है, फेस अनलॉक थोड़ा सा इंप्रूव हो चुका है, मिरर बग फिक्स किया गया है और यहाँ पे Apps lock ऐड कर दिया गया है, जो कि सिर्फ और सिर्फ आपको प्लस एडिशन में देखने को मिलेगा, यानी नॉर्मल एडिशन आप यूज करते हो पिक्सल का तो उसमें नज़र नहीं आएगा। और ये वॉल्यूम का जो Assistant है जो मैंने आपको दिखाया है ये आपको देखने को मिल जाता है। इंप्रूव किया गया है पावर कस्टमाइजेशन वगैरह को, और इसके अलावा कुछ खास और चेंज देखने को नहीं मिलता है। बट ये जो 2-3 चीज़ें ऐड की गई ना वो भाई काफ़ी ज़्यादा दमदार है और मुझे ये काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। तो इस बार मैं आपको सजेस्ट कर सकता हूँ कि अगर आप गेमिंग नहीं करते हो, ज़्यादा नॉर्मल गेमिंग करते हो, तो इस रोम को आप डाल सकते हो, क्योंकि काफ़ी अच्छा खासा सपोर्ट मिल जाता है। और उम्मीद करते हैं कि जल्दी ये जो Sound Assistant का फीचर्स है सभी कस्टम रोम के अंदर आ जाए और सभी पे हम बेनिफिट ले पाएँ। तो आज के लिए इतना ही, मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। आपका क्या है ओपिनियन आप शेयर जरूर करना और इस वीडियो को दोस्तों के साथ भाई फैला दो प्लीज़, ठीक है। सो बाय बाय।